नमस्कार किसान दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel lucky farming leader में। आज हम बात करेंगे नीम के पत्तों की। नीम का पौधा हमारे जीवन में और हमारे पशुओं के जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। नीम के पौधों से, नीम के पत्तों से, नीम के छाल से, नीम के पौधे से हमारे जीवन में कितना लाभ हो सकता है और हमारे पशुओं के जीवन में कितना लाभ हो सकता है। आपको बता दें कि नीम का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसमें तमाम तरह की शक्तियां पाई जाती हैं, जिसकी वजह से हमारे शरीर में होने वाले रोग, जलन, तमाम रोगों का इलाज मात्र और मात्र एक चीज है, वो है क्या? नीम का पौधा। आपको ये सारी बातें पता है, बशर्ते जानना यह है कि किस रोग में किस तरीके से हमें नीम के पत्ते का प्रयोग करें या फिर उसके छाल का प्रयोग करें या फिर उसके फल का प्रयोग करें। आज हम चीजों को आपको बताएंगे कि किस तरीके से किस रोग में क्या प्रयोग किया जाता है और नीम के पत्तों को किस तरीके से प्रयोग किया जाता है। जैसे सबसे पहले हमारे पशुओं को मक्खी मच्छर कीट पतंगों की ज्यादा दिक्कत रहती है, अगल बगल परेशान करते हैं और फिर उसके बाद जिससे पशु अस्वस्थ हो जाता है, यानी कि मक्खी मच्छर से परेशान होकर पशु अस्वस्थ हो जाता है, इसके वजह से भी पशु बीमार पड़ जाता है, तमाम दिक्कतें आ जाती हैं। इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि नीम के पत्तों से, यानी कि एक नीम के पेड़ से हमारे पशु की कितनी बीमारी ठीक हो सकती है। तो आइए जानते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें और वीडियो शेयर कर दें। ऐसे ही आपको तमाम आयुर्वेदिक और महत्वपूर्ण जानकारियां मिलती रहेंगी।
किसान दोस्तों, नीम की छाल को कूटकर उसे फल की मात्रा से दोगुने सरसों के तेल में डालकर उबाल लें और छान लें और रोज़ाना पशु के शरीर पर इसे लगाने से पशु के सभी प्रकार के चर्म रोग ठीक हो जाते हैं और मच्छर व मक्खी पशु के आसपास नहीं आते हैं। किसान दोस्तों, नीम की छाल को कूटकर उसे फल की मात्रा से दोगुने सरसों के तेल में डालकर उबाल लें और छान लें। रोजाना पशु के शरीर पर लगाएं, इससे चर्म रोग ठीक हो जाता है। चर्म रोग तब हो जाता है जैसे पशु को ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, पशु कीचे में बांधा रहता है या फिर पशु के आसपास मक्खी मच्छर कीट पतंग अत्यधिक हैं, इसकी वजह से भी चर्म रोग हो जाता है। चमड़ों पर जो है एक अलग सा प्रभाव आपको देखने लगता है, दिखने लगता है और पशु आपका अस्वस्थ आपको नजर आने लगता है। तो इससे आपके पशु को काफ़ी आराम मिलेगा और आपका पशु स्वस्थ हो जाएगा। किसान दोस्तों, बात करें दूसरे की तो दूसरा नंबर पर है नीम के कच्चे पत्ते। नीम के कच्चे पत्ते पशु को खिलाने से पशु के पेट के सारे कीड़े मर जाते हैं। जी हाँ किसान दोस्तों, नीम के कच्चे पत्ते आवश्यकता अनुसार आप अपने पशु को खिलाएं। पशु को खिलाने से पशु के पेट के कीड़े मर जाएंगे और फिर आपको डिवार्मिंग की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी और उसके बाद जो है पशु स्वस्थ रहेगा, मस्त रहेगा, पशु का गोबर भी ठीक ठाक रहेगा।
अगले नंबर पर किसान तो हम बात कर लेते हैं नीम की छाल के पाउडर को गौमूत्र में मिलाकर घाव पर लगाने से घाव के कीड़े मर जाते हैं। जैसे कभी आपके पशु को चोट लगी है या फिर घाव हुआ है तो नीम की छाल के पाउडर को खूब अच्छे तरीक़ा से गौमूत्र में मिला लें, साफ सुथरे। फिर उसके बाद आप उसे घाव में लगाएं, उससे जो है पशु के शरीर में हुआ घाव जो है उसमें जो कीड़े पड़े हैं वो आसानी से मर जाएंगे और पशु जल्दी से ठीक हो जाएगा। अगले नंबर पर हम बात करते हैं किसान दोस्तों, जब हमारा पशु ताज़ा ब्याह रहता है, उसके बाद दूध ठीक से नहीं देता है, परेशानी रहती है तो भी दिक्कत हो जाती है। तो आइए जान लेते हैं कि इसमें किस तरीके से हमें करना चाहिए। किसान दोस्तों, हमारे पशु के ब्याने के 10 दिन बाद पशु को नीम के पत्ते खिलाना शुरू करने से इसके पशु का दूध बढ़ेगा और पेट में कीड़े नहीं होंगे। जैसे जब हमारा पशु ताज़ा ब्याया होता है, पेट में कीड़े होते हैं, पेट में कचरा होता है, जिसकी वजह से भी पशु अस्वस्थ हो सकता है अगर पेट के कीड़े या फिर कचरे साफ ना हो तो। तो लगातार पशु को खिलाने से पशु स्वस्थ रहेगा और मस्त रहेगा। जब आपका पशु 10 दिन बाद ब्याह हो, यानी कि पशु के ब्याने के 10 दिन तक का टाइम बीत गया हो, फिर पशु को नीम के पत्ते आवश्यकता अनुसार खिलाने से आपके पशु में कोई दिक्कत नहीं होगी। पशु का दूध भी अच्छा रहेगा, फैट भी आएगा, स्नफ भी आएगा और स्वस्थ रहेगा आपका पशु, मस्त रहेगा। किसान दोस्तों, या फिर पूरा वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिए LUCKY FARMING LEADER। धन्यवाद।